इस ELP pollination में होता है लिआपटेशन की पावर नहीं होगी बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो these are the drawbacks, यह drawbacks हैं किसके cell pollination के, तो cross pollination better है cell pollination से, तो उसमें क्या होता है, यह सारे जो cell pollination की कमिया हैं, वो उसमें खतम हो जाती है, तो start करते हैं cross pollination से, ओके good morning students, तो जिन्होंने subscribe नहीं किया, subscribe कर लिजे, like कीजिए और अपने friends से share करिए, और lecture के last में कोई भी question arise होता है, तो आप comment section में जाके comment कर सकते हैं, तो cross pollination की definition क्या है, cross pollination की definition है, transfer of pollen grain from enter to genetically different flower, flower क्या होतना चीए, genetically different, तो इसमें क्या होता है, flower भी different है, और plant भी different है, दोनों इसमें different है, ठीक है, तो cross pollination, cross pollination को और क्या भोलते हैं, जीनोगेमी, ओके, और वैसे तो देखा जाए, तो जीटोनोगेमी भी क्या है, cross pollination में आता है, बट उसमें genetically same होते हैं, ओके, तो जीनोगेमी, यह मैं डाइग्राम में दिखाती हूँ, यह मेज प्लांट है, ओके, तो मेज में क्या होता है, जीटोनोगेमी भी होता है, और जीनोगेमी भी होता है, जीटोनोगेमी तो यह हो रहा, मैंने पिछले lecture में भी बताया था, पोलन गिर रहे हैं, एक flower से दूसरे flower के stigma पे, तो यह तो क्या हो गया, प्लांट सेम है, तो यह तो क्या हो गया, जीटोनोगेमी, तो इसका इग्जामपल हुआ है मेज है अब जीनोगेमी में क्या होता है पोलन ग्रेंज को ले जाने के लिए किसी वेक्टर की जरौद पढ़ती यानि एजन सी की जरौद पढ़ती तो एजन सी दो टाइप की होती पूंचोंजी अगर जाता है इनको भी डिफरेंट डिफरेंट नाम दिए विंड के थुष वगर पोललन जाता है तो से क्यआ करता है एनिमोफिली और वाटर के थूच नोर से हैं हाइड्रोफिली तो दोनों ऑट्वित करने मं करता हैं ब मिश्कमिन। ऑब एवक्वित पोलिफिए कौन करने मं हैं साथ एल्फ गरता है बी, मदुमक्की और दूसरा होता है बटरफ्लाई, ओके ये दोनों ही help करते हैं, तो इंसेक्ट के थुरू अगर pollination होता है तो उसे क्या करते हैं, entomophily और ऐसे इसी birds भी help करती है, तो birds के थुरू अगर होता है, तो उसे क्या करते हैं, ornitophily और बेट बेट के थुरू होता है, तो उसे क्या करता है चिरोप्तोरोफिली, और स्नेल, गोंगे वगर जो होता है उनके थुरू अगर होता है, तो उसे क्या करता है महलेकोफिली, और अपन human being, अपन भी responsible होता है, pollination के लिए तो ये सबसे पहले अपने स्टार्ट करेंगे किसे एनिमोफिली, यानि wind के थुरू pollination, ओके, तो wind के थुरू pollination को क्या भोलता है एनिमोफिली, तो एनिमोफिली क्या होता है transfer of pollen grain from enter to stigma of genetically different flower with the help of air, wind wind के थुरू पास होता है, तो उसे क्या करते हैं, एनिमोफिली, अब इसमें pollen grain कैसे होने चाहिए और flower की क्या क्या करेक्टे स्टिक होने चाहिए तो wind के थुरू pollination होने के लिए pollen grain हमेशा क्या होने चाहिए pollen grain एक तो light weight के होने चाहिए, यानि हल के होने चाहिए, ओके और stick ही नहीं होने चाहिए, चिप-चप नहीं होने चाहिए और तीसरो dry होने चाहिए जिससे हवा के तुरू transfer हो सके, और flower की क्या के 真 कई consistsky होने चाहिए इसमें flower कर और ज्याए, एक तो colorful नहीं होने चाहिए colorful वोंगे, तो insects attract हो जाएंगे और ग्रोज वह क्या एंटेमोफिल रूम सिप्टा सुरस्टा सब्सकर के लिए चत्थिन चिल सोक्षित में चाहिए और cluster में होने चाहिए inflorescence में और क्या-क्या characteristic होने चाहिए इसमें जो stigma जो होता है वो क्या होना चाहिए फैदरी होना चाहिए exposed होना चाहिए जिससे पोलन उस पे wind के तुरू आके गिरे और तो ओवरी क्या होनी चाहिए इसमें सिंगल all of you ओना चाहिए और इसमें और इसके example है जैसे mivasbes में क्या होता है जो style उसके जो mart के हेर होते है बाल होते है ष्ट्वरों स्टिगमा वो किया है एर में उदर उदर हिलते रहते तो जैसे पोलन आएगा वह उसके ऊपर बैठ जाता है तो मेज में अर्टीका अर्टीका प्लाइट में प्लान्ट में होता है गन-शक मेंसमें क्या होता है ऐसे भी मोटता ते स्थ करता और सारे पोलन भुझर जाते हैं तो एसे होता assisting जैसे ग्रासिस ग्रासिस साइनोडोन उसमें क्या होता है जो इस्टिग्मा होता है इस्टिग्मा तो क्या होता है फैदरी होता है और जो एंथर होता है वो क्या होता है वर्सेटाइल होता है जैसे जूलता रहता है तो उससे क्या होता है पोलन इस्टिग्मा के उपर आसानी स से गिड़ जाते हैं तो यह कुछ एक्जाम्पल है जिनमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप से पोलीनेशन होता है तो अपने एनिमोफिली पड़ा